जो C++ में जिसकी community बहुत strong हो तो अबर तुम्हें कोई भी इशू आ रहा है तुम्हें देखना है दूसरे का code तो तुम्हें C++ की चीज़े बहुत असानी से मिल जाएंगी कि अगर जावा वालों को बहुत जादा प्यार नहीं है जावा से तो आ जाओ यार C++ में है न क्यूंकि C++ में कॉम्हें इसे मत करना आप कॉंटेस टार्ट करा भाई में खाना खाने जारा हूं कुछ करने जारा हूं नहीं हमने दो गंटे के लिए बैठा हूं तो रेगुलर रखा रहूंगा यहना एक चीज और बहुत करने बाला हूं आप करने वाला हूं तो रोड़ा फॉर को अधिशी होट टॉपिक है एंड अमंग स्टेंट्ट जैस वेरी फेमस क्योंकि बहुत सारे लोग कामटेपर में करते हैं तो उसका पूरा पात बताने वाला हूं है नह एक पूरा false promise नहीं करूँगा कि तुम Candid Master हो जाओगे Code 4 6 पे या 6 star हो जाओगे Code 4 6 पे बट डेफिनेटली बहुत अच्छे से फ्लेवर ले लोगे competitive farming का अपना time productively use करोगे in competitive farming तो I will be discussing all the things what should be our motive behind competitive farming, कौन सी language में करना चाहिए, क्या prerequisites है कैसे path follow करना चाहिए, कौन-कौन से resources है जहां से हम सीख सकते हैं and the most important part कि contest में participate करना कैसे होता है तो मैं इन सब चीजों के बारे बात करने वाला हूँ तो end तक रहना and you will know all these things and you will know how to excel in competitive farming तो चलो start करते हैं, तो सबसे पहले अपना first point discuss करते हैं that is what should be our motive behind competitive farming competitive farming को placement perspective से बहुत ज़्यादा link मत करना motive के है, हमारी problem solving skills बहुत excellent हो जाएंगी that will help us in placements second, अगर हम अच्छा करते हैं competitive farming में कुछ भी फोर्त है, तो that will stand out amongst others that will make us stand out amongst others because अगर तुम candidate master or court forces पे तो बहुत सारे लोग महीं होते तो एक X factor हो जाता है resume में पे companies में वहाँ पर first round में क्या होता है online test देना होता है तो अगर तुमने competitive farming अच्छे से करक्की होती है उसमें तुम online contest में participate कर रहे होते हो तो असान लगता है और उन companies के first round अच्छे से हम निकाल पाते है ठीक है तो motive क्या है it helps in placements it does not guarantee placement it helps in placements तो मस्त नहीं है बट definitely a great help है for placement perspective तो इस should be our motive behind competitive farming अब तो next point is कौन सी language में करना चाहिए बहुत ही common point है तो देखो तीन languages होती अपनी generally जिसमें code कर रहे होते हैं c++ java and python c++ वालों को दिमाग ही नहीं लगाना चाहिए c++ में करते रहो competitive farming एक ऐसी चीज है जो c++ में जिसकी community बहुत है तो अगर तुम्हें कोई भी issue आ रहा है तुम्हें देखना है दूसरे का code तो तुम्हें c++ की चीज़े बहुत असानी से मिल जाएंगी because mostly coders c++ में कर रहे होते हैं java so i recommend अगर जावालों को बहुत जादा प्यार नहीं है जावा से तो आ जाओ यार c++ में क्यूंकि c++ क्यूंट है तो long term में बहुत help करेगा जावा की भी ठीट थाग है बट c++ की जादा है तो अगर shift कर सकते हो बहुत जादा मुश्किल नहीं है 15-20 दिन लेंगें है c++ shift हो जाओगे तो c++ में continue कर लो पाइफन वाले नहीं करो पाइफन में बिल्कुल recommend नहीं करूँगा java या फिर c++ अगर तुम shift करी रहे तो c++ में करो तो दिमांग मत लगाओ पाइफन में तो community बहुत ही वीक है उसके दो करने की कोई जबत है अब हम बात करते है थोड़ा सा प्री रिकुसेट्स के बारे में कि कॉम्पटिव पार्मिंग में आने से पहले हमें क्या के पढ़ लेना चाहिए तो सबसे पहले तो कॉम्पटिव बामिंग में आने से पहले हमें अपने इंटर्वीव के लिए अच्छे से रेडी हो जाना जाए जाना वह बात की बात है कॉम्पटिव अच्छे से करना है तो डेटा स्ट्रिक्शन के इजी और मीडियम लेवल के विए कोश्टन सब्सक्राइब करो बट इस सब चीजों के बेसिक पहले अच्छे से कर लेना तब ही इसको मत स्क्रिप्ट करना यह तुम्हारा बेस बनाएगा और तुम्हें फिर अच्छे से करके आएंगे इस पहले चार से पार्च मैंने अच्छे से लगा कि आएंगे तब जाके हम कॉंप्टर ब्रामिंग में जाएंगे तो यह पुएंट क्लियर है और मैंने लैंग्वेज का अधि क्लियर कर लिया है तो एक लैंग्वेज में किसी भी लैंग्वेज में डेटा शुक्षिट वाला पार्ट भी अब बात करते थोड़ा सा रिसोर्चिस के बारे में कि कहां-कहां से हम पढ़ सकते हैं तो एक तो Guide to CP की बुक है मैं लिंक भी एटार्च करने में वो बहुत ही फेमोस बुक है सारा कॉमबरे फकामिंग का अलमोस से ब़स उससे पर तो तूम उस बुक से पढ़ सकते हो उस बुक में कुछ काफी कुछ content सही से है बट कुछ content retail में नहीं है तो वो तुम cpalgorithms.com करके एक website है बहुत ही famous website है उस पे अच्छे से covered है वो क्या करता है हर topic के बारे में मालो BFS, DFS लिया हमने तो उसके बारे में बताता है BFS, DFS लिया और उसके questions कौन कोन से करने है वो भी से तुम कर सकते हो एक CSS problem set है 200 का problem set है तो जो मैंने पर्स बुक बताया थी guide to cp वाली उसी के link questions है महां से भी practice कर सकते हो है न हमारे platform code studio पे अभी guided part DS and algo aptitude preparation इन सब के उपर है बट सून और सून पर भी आने वाला है तो तुम लेटर on उस पर भी पढ़ सकते हो तो दीज आ समन अब आते हैं पात के उपर कि किस order में करने हैं competitive farming के topics मैंने इसका एक dog भी बना रख था है which I will share in the description तो अगर मैं बताऊं तो मैंने उससे आप से देख के बता रहा हूं सबसे पहले STL या collections जो भी तुमने DS and algo में पढ़े थे like priority Qs पढ़ा होगा Qs पढ़ा होगा उसको ने STL मैं अच्छे से थोड़ा comfortable हो जाना चाहिए कि मैं फटावट से priority Q use कर पा रहा हूं एक होता है priority Q के बारे में सीख रहा हूं अब है use कर पा रहा हूं कि इस question में priority Q लगेगा क्योंकि minimum मुझे जल्दी से जल्दी चाहिए इस question में Q लगेगा तो यह जो STL वाली चीज है कि मिन यूज कर पा रहे हूं कि सौर्टिंग वगेरा जल्दी से लगा पा रहे हूं फिर उसके बाद ना हमें binary search की थोड़ी बहुत सारी अप्लिकेशन साती है इसे लोगर बांड अपर बांड वाली चीज़े भी बहुत जादा यूज आती है तो वह अच्छ से कर लेना चीए ए देखोता है bit manipulation तो यह मैं कहता हूं यह पहले पढ़ लेना चीए bit manipulation लोग ना इसको skip कर देते हैं कि bit wise हम क्या क्या चीज़े जल्दी से कर सकते हैं तो वह भी तुम पढ़ सकते हो bit manipulation will be helpful for you फिर कुछ greedy algorithms होती है कि sort करके कैसे जल्दी से हो जाएगा maximum निकाल कि कैसे जल्दी से हो जाएगा तो यह सब चीज़े अच्छे से हमें greedy algorithms की चीज़े पढ़ लेनी चीज़े हैं मैं बता हूंगा कि contest में कब आ रहे हैं अभी थोड़ा सा बता रहा हूं कि यह सब पढ़ के फिर जाएंगी contest में greedy algorithms कर लिया फिर एक modulo arithmetic करके चीज होती है तुमने देखा हुआ modulo of 10 to the power 9 plus 7 बहुत ही सारे questions में लगता है तो उसके पीछे जो भी concepts लग रहे होते हैं वो अच्छे से समयज़ लेना चाहिए कि modulo arithmetic को कैसे अच्छे से use कर सकते cp algorithm उसमें बहुत अच्छे से समधारक है definitely read it और उसमें बहुत comfortable हो जाना because competitive programming में आने वाला है modulo 10 to the power 9 plus 7 यह बहुत जगे आएगा फिर उसके बाद हमें dynamic programming के थोड़े hard questions करने चाहिए हमने basic level के questions करके आयोंगे I am assuming DSNL में थोड़े से hard level के questions जैसे matrix chain multiplication type के questions होते हैं उसी का mixtures type का variation होता है तो थोड़े से hard level के questions अब dynamic programming में करने हैं और try करना है आप की iterative solutions लिखना शुरू करें because competitive programming में यार वो recursion वाले ज्यादा संबिट नी होते विकॉस stack workflow आ रहा होता है तो हमें iterative solutions पर ज्यादा ध्यान देना है और उसकी अच्छे से हमें iterative solutions करने पढ़ेंगे है ना फिर हम पढ़ेंगे segment tree नाम की चीज़ यह range query problems में बहुत काम आती है कि मेरे को 1 से लेकर 3 index तक का answer चाहिए है यह 3 से लेकर 5 index तक का answer चाहिए तो segment tree को थोड़ा अच्छे से concept समझेंगे उसमें lazy propagation कैसे use होता है वो अच्छे समझेंगे इस topic को अच्छे से कर लेंगे because that will help you in range query problems और उसके बाद एक graphs है और एक number theory यह दोनों मतलब pillars हैं ग्राफ का question आए गई आएगा number theory का question आए गई आएगा तो यह दोनों concepts बहुत अच्छे से करने होता है number theory में बहुत चीज़े पढ़नी होती है बहुत टाइप की theorem पढ़नी होती है ग्राफ में डेक्स्ट्रा यूज करना है ना फ्लॉइड वार्शल यूज करना खांस अल्गॉर्थम पढ़ना इसमें मतला बेसिकली वह strongly connected component वाली चीज होती है वह अच्छे से पढ़ना होता है तो यह graph number theory भी अच्छे से पढ़नेंगे तो अभी तक हमने क्या-क्या में चीज़े पढ़ ली binary search की application बहुत काम आएंगी ग्रीडी algorithms बहुत काम आएंगी bit manipulation modulo arithmetic dynamic programming segmentary graphs and number theory यह तुम्हारा बेस है इनहीं के around बहुत सारे problems आएंगे अब तुम्हारा बेस बन गया competitive programming का तो what you can do is now you can start participating in contest इससे पहले मत करना पहले ही अच्छे से थोड़े topic हर topic के 10 से 10 problems करने हर topic को सीखना कैसे problem solve करके करना है न तो हर topic के कम दिख से कम तुमने 10 से 15 problems solve करेंगे अब जाके तुम competitive programming के contest में participate करना start कर सकते हैं क्योंकि अब तुम्हें पता होगा अच्छे इसमें कैसे कैसे सोच सकते हैं अब contest participate करने के लिए मैं highly recommend करता हूँ code forces क्यों recommend करता हूँ because उस पे न सारे logical level के problems होते हैं थोड़ा mathematical driven है तो मैं केवाल एक single platform recommend करूंगा code forces उस पर क्या होता है monthly 6 से 7 contest हो रहे होते हैं div 3 beginners के लिए बहुत सही है div 2 होता है div 1 होते है और भी 2 तिंग क्यों होते हैं code forces तुम्हारा अच्छा base बनाता है इन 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 वामें क्योंकि तुम्हारे logical level के questions हो रहे हैं तो मैं सबज्ज में आ रहा होता है अच्छा ही इसले चलेगा और यह इसले नहीं चले हैं कोड़ शेफ में क्या है यार mathematics है नहीं पता तो नहीं पता कोड़ फोर्स में क्या नहीं पता तो भी तुम सीखके अब समझ सकते हो और वो शाद फ्यूचर वाली प्रॉब्लम में अप्लाई रह सकते हो तो participate करना शुरू कर दो contest में और साथ साथ में कुछ extra topics बताने वाले हो उसको पढ़ते रहा हो और contest देते रहा हो तो 6-7 contest दे रहे होंगे कुछ कॉंटेस्ट फिर भी इजी होंगे कुछ कॉंटेस्ट मुश्किल होंगे अब यह नहीं लगेगा कि कुछ भी नहीं हो पा रहा है तो जो एक्स्टर टॉपिक जो साथ-साथ पढ़ने हैं वह कौन-कौन से एक तो स्ट्रिंग प्रोसेसिंग है मतलब केंपी कॉंसर्ट पर जिसे सेग्मेंट्री पढ़ा था वैसी रेंज कोरी प्रॉलम्स के लिए कहीं के जगे फेंविक्ट्री यूज़ हो जाता है कुछ मिक्स प्रॉलम्स और डानेमिक प्रोग्रामिंग एंड ग्राफ्स कर सकते हो तो थोड़ों से तुम्हें कंफरेबल करेंगे तो अब हम कॉंटेस में पार्टिसिपेट करते रहेंगे छे से साथ कॉंटेस मंतली देंगे कोर्ट फोर्स पर देंगे और साथ साथ इन टॉपिक्स को थोड़ा लर्न करते रहेंगे तो हमारा थोड़ा स्टार्ट हो जाएगा अब काम करना अब हम कॉंटेस में पार्टिस participate करना किसे चहिए and how we should participate. ये तो मैंने बता दिये,では court forces, 6 & 7こと दे रहे हैं, अब contest दिया, पहली। बाथ तो contest दे्टे टायम ऐसे मत करना कॉंटेस स्टार्ट करसा भाई मैं खाना खाने जारूं कुछ करने जारूं, नहीं, अमने 2 गंटे के लिए बैठा हूं तो रेगुलर बैठा रहूँगा नहीं हूँ अचाहे एक भी कोशन बढ़ दो घंटे लगांगा तूकर दिमाग लगाता रहूंगा और करता रहूंगा जबतक कोशन नीं होते लगे रहो लगे रहो pen and paper अपने साथ रखो। सारे problems pen and paper से ही solve वोगे करो। सारा logic लगाना है, तो pen and paper अपने साथ रखो, दो गंडे वैठो और बैठके सोचके खुद कोड करो। छे question आये थे हो सकते हैं दो हो सकते हैं एक ही हो जितने होए बहुत अच्छा है अब उनको भूल जाओ वो question कभी भी हो जाते जो question नहीं हुए उसका एक editorial आएगा अब उस editorial में सबसे पहले topic देखो किस topic पर है जसी क्या तुमने वो topic पढ़ रखा है अगर पढ़ रखा है तो mark करो ठीक है मैं इस topic को एक बड़ी रिवाइज करके आऊँगा और फिर से इस question को practice करूँगा अगर नहीं पढ़ रखा तो mark करो और topic को मैं पढ़ करूँगा तो म अब थोड़ा दिमाग बंद हो जाता है तो contest की अगले दिन जाओ जो questions नहीं हो है उसमें topic देखो क्या पढ़ रखा है या क्या नहीं पढ़ रखा है अगर नहीं पढ़ रखा तो मैं पढ़ कि आऊँगा अपने bucket list में डाल दो कि में को यह topic पढ़ना है और उसकी बाद यह help करे रहा ठीक है अब अगर question आया और अभी भी नहीं हो रहा तो editorial पूरा पढ़ो उसका पूरा चेश समझो और खुझ से code करो दूसरे का code मत देखना खुझ से code करो पूरा end तक problem solve करो और जब तक submit नहीं हो जाते लगे रहो यहना क्यूंकि अब तो मैं concept phone में आ तुमने solution द बाद दुबारा करो हुआ कि मुझसे नहीं हुआ था अगर editorial देखके code करके हो गया तो that is good enough है ना बट अगर editorial देखने कर दो कोड भी नहीं कर पा रहे हो तो just see the code mark it कि मैं इस question को 20 दिन बाद दुबारा करो हुआ इस strategy this overall strategy will help you a lot in excelling the contest तुमने contest दिया उससे सीखना भी है कि जो question नहीं हुए कौन-कौन से तुम्हें पतले गया कौन-कौन से topics पढ़ने और कौन-कौन से topics को revise करा रिवाइस करा question solve करा नहीं हुआ तो देखके दुबारा solve करा और 20 दिन बाद देखना मतब दुबारा से उसको solve करा अगर topic नहीं पढ़ागा तो topic जाके पढ़ा फिर उस question को practice करा फिर से वह strategy follow करी नहीं हुआ तो editorial देखा code करने कोश्च करी नहीं हुआ तो पूरा code करा कि भाई मैं इसको दुबारा question को करूगा so this is how you will excel in competitive warming तो मैं समझ में आ जाएगा और ऐसे अगर तुम चार-पाच महिनी के लिए अपने process बना लेते हो तो I'll take a guarantee competitive warming improve बहुत जाद हो जाओ क्या candidate master बन जाओगे क्या six star at quarter बन जाओगे no वह बहुत individual level पे है उसमें क्या तुम contest पर फोड़ते हो और नहीं फोड़ते हो तो वह उस पर बहुत डिपेंड करते है तो उसकी मैं guarantee नहीं लोगा बट competitive warming definitely improve बहुत जाद हो जाओगे एक चीज़ और बहुत करो अगर तुम्हें लगता है थोड़ी और प्राक्टेस करनी है तो court forces पे एक virtual contest होते है जो पुराने contest है उनको तुम्हें as a life contest दे सकते हो तो जब भी तुम्हें टाइम मिले कि मैं दो घंटे आर आप में contest देना चाहता हूं regular habit बनाओ solve करो questions और वो contest की habit डाल लो जिससे कि तुम जब actual life contest है उसमें अच्छे से फोड़ दो है ना सो यह मैंने पूरा path बता दी है which you can do in competitive warming I think that will definitely help you in excellent in competitive warming इसको अच्छे से कर लेना चार से बाच महीन ही लगे और तुम बहुत अच्छे हो जाओगे competitive warming ठीक है चलो thank you